सवागत आप सभी कब्रेक के बाद दिराधेसान देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ मनी शर्मा खबरों कर लेते हैं फ्रदेश के नए निर्माणादीन प्रोजेक्ट्स पर सी एम गहलोत की पूरी नज़र है क्योंकि आज निर्माणा धीन प्रोजेक्ट्स का जायजा लेंगे CM ग्यालोत और वक्त रहेगा सुबा साड़े ग्यारा बजे का जब पुरानी विधान सभाज जाने का कारेकरम है और आमेर विकास प्रादिकरण की निगरानी में बन रहा म्यूजियम कलमंत्री बीडी कल लाने भी काम का जायजा लिया था काम में रफ्तार लाने के निर्देश दिये गए थे दोपहर बारा बजे SMS, हॉस्पिटल, IPD टावर का काम देखने जाएंगे CM और साड़े बारा बजे का वक्त रहेगा जब पोदार स्कूल में चल रहे काम को भी देखा जाएगा दोपहर एक बजे गांधी म्यूजियम के काम का जायजा लिया जाएगा और इसी कबर पर फोन लाइन पर मौजूद है सयोगी सशी मोहन शर्मा पूर जानकारे साजा करी है मनी शर्मा कल भी मुख्यमंत्रिय अश्वक गयलोथ का कारेकरम बना शाम का लेकिन किसी कारण से कारेकरम इस्तवित कर दिया गया था आज मुख्यमंत्रिय अश्वक गयलोथ चार जगों का जायजा लेंगे प्रदेश के जो निर्मानाधीन प्रोजेक्ट्स हैं उन पर कोशिश यही है कि चुनावी आचार सहीता हो उससे पहले अधिकांश काम पूरा हो जाए जिनके उद्गाटन करने की इस्तिती में लाया है उसके मंत्री बीडी कल्ला ने भी कल जायजा लिया था उन्होंने देखा काम में रफ्तार लाने के निर्देश दिये यहां पर दरसल जो पुरानी यादे संजोने का काम है विधानसवा से जुड़ी हुई उससे संबंदित म्यूजियम बनाए जा रहा है उसका काम होना ह साथ में आई पीडी टावर बन रहा है एसमेस हॉस्पिटिल में जो देश में अपने आप में अनोखा काम हो रहा है यह लोहे के गार्डर्स के उपर धाचा तयार करके बड़ा आई पीडी टावर बनाये जाएगा जहां प्रदेश के अलग-अलग हिस्तों से आने वाले मर जो को राहत मिल सकेगी और इसके बाद में मुख्यमंत्री अशोग गयलोत का फोदार इसकूल जाने का कारेकर में उचिशिक्षवी बाग के तहत जो अंडर कंस्ट्रुक्शन काम चल रहा है उसका जाय जा लेंगे और दोपेर एक बज़े टी-एम गांधी म्यूजियम पह जानकारी के लिए तो आज क्या कारेकरम रहेगा मुख्यमंत्र अशोग गयलोत का ये जानकारी सायोगी साशिमोहन शर्माने साजग की कर आपका शुक्रिया तो आज पिंक सिटी में करते हैं